आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ पानी से देसी घी बनाने की बहुत ही अमेजिंग रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और आप जो अदर तरीके यूज़ करते हैं उसके कंपैरिजन में ये तरीके, इस तरीके से आप बहुत ही कम देर में बहुत ही अच्छा क्वांटिटी में घी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है दस दिन इकट्ठा की हुई दूध की मलाई। वही जो मलाई जो घर का दूध आता है ना, पैकेट वाला, मेरे घर में दूध आता है, गाय का दूध पैकेट वाला, उसे मैं गर्म करके ठंडा करके फ्रिज में रख देती हूँ। थोड़ी देर बाद उसमें एक मोटी सी लेयर पड़ जाती है, बस उसी लेयर को हम अलग कर लेके इकट्ठा कर लेते हैं। तो एक भगोने या किसी भी बोल में आप इकट्ठा करते हुए उसे फ्रीज़र में या फ्रीज में रखते जाएं, जिसकी वजह से उसमें बदबू नहीं आएगी और वो ख़राब भी नहीं होगा। तो चलिए आगे की प्रोसेस करते हैं। मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, पैन में इसे खाली कर लिया। क्योंकि हमने अभी इसे फ्रिज में से निकाला है इसलिए ये थोड़ा सा सख्त है। धीरे धीरे करके मलाई पिघल जाएगी। आप यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे ही इसे गर्म करें। गर्म करते करते आप देखेंगे कि ये पूरी तरीके से मेल्ट हो गया है। इस तरीके से देखिए, यहाँ पे आपको स्पैचुला के ऊपर ना थोड़ा सा मलाई के साथ साथ ऐसे घी के भी ड्रॉप्स दिखने शुरू हो जाएंगे। बस इस स्टेज पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे हमने लिया है एक बड़े लेमन का जूस, यानी नींबू का जूस यहाँ पे ऐड करना है। तो आधे नींबू का जूस हम इस स्टेज पे ऐड करेंगे और आधे नींबू का रस बाद में ऐड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे धीरे धीरे से इसे चलाते जाएं। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी चेंज होनी शुरू हो गई है। जो किनारे पे ऐसे मलाई जमा हो रही है ना, उसे ऐसे स्क्रैच करते हुए इसमें मिला दें। यहाँ पे स्क्रैच करते हुए ऐसे आप इसमें लगातार डालते रहें, अदरवाइज़ वो मलाई जो है जलनी शुरू हो जाएगी। बस इस स्टेज पे क्या करना है, करीब पहला जो आपने नींबू का रस डाला है उसके तीन से चार मिनट के बाद हम दूसरा बैच नींबू के रस का ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमें वापस से आधे नींबू का रस ऐड करना है। इस स्टेज पे आपको इसमें काफ़ी चेंजेस दिखने शुरू होंगे, ऐसे बड़े बड़े लम्स दिखने शुरू हो जाएंगे। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे आप इसे लगातार चलाते चलाते रिड्यूस होने तक इसे लगातार चलाते रहिए। देखिए बड़े बड़े लम्स आपको दिखने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों ऐसा करने से नींबू नींबू का रस ऐड कर देने से जो घी है वो बहुत ही जल्दी निकल जाता है और साथ ही साथ उसकी जो क्लैरिटी होती है एकदम क्लियर घी निकलता है और ज़्यादा दिनों तक चलता भी है, यानी कि बहुत जल्दी ख़राब नहीं होता है। नहीं तो घी में जल्दी फंगस वगैरह लगने लग जाते हैं ना। तो इस तरीके से घी निकालने पे आपको इन समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता है। तो ये देखिए लगातार चलाते हुए आपका जो मलाई है कुछ इस तरीके से रिड्यूस हो जाएगा। तो अब आप देख पा रहे होंगे कि घी एकदम ऊपर दिखाई देने लग गया है और जो मलाई है उसकी क्वांटिटी काफ़ी रिड्यूस हो गई है। और इसके बाद आप इसे लगातार चलाते रहें। ये देखिए बहुत ही तेज़ी से घी का दिखना शुरू हो जाएगा और जो मलाई है वो अच्छी तरीके से रिड्यूस होती जाएगी और घी काफ़ी क्वांटिटी में ऊपर दिखने लगेगा। यदि आपको घी बहुत ही जल्दी कंज्यूम करना है तो आप इस स्टेज पे भी निकाल सकते हैं, लेकिन यदि आपको घी काफ़ी दिन स्टोर करना है तो मलाई को एकदम ब्राउन होने तक आप इसे पकाएं। एकदम ब्राउन होने के स्टेज तक मलाई जब पक जाती है तो हमारा घी बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होता है। ये देखिए तो बस इस स्टेज पे हम गैस को कर देंगे ऑफ़ और थोड़ा सा इसे ठंडा होने देंगे क्योंकि अभी ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है। अब हमारा जो घी है वो थोड़ा सा ठंडा हो गया है, करीब आप इसे 10 मिनट ही ठंडा करें, अदरवाइज़ ये जमने लगेगा। यहाँ पे मैं एक ग्लास का स्टोरेज कंटेनर ले रही हूँ, उसमें घी को छन्नी की हेल्प से छान छान के मैं इसे स्टोर करूँगी। मैं यहाँ पे आपको दिखाऊँगी कि ये घी कितना क्वांटिटी में निकला है एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ। तो ऐसा करते हुए आप इसे छान लें। यदि आप चाहें तो आप इसके ऊपर एक छोटा सा मलमल का कपड़ा भी लगा सकते हैं, उसके आप, उससे आपका घी और भी क्लियर निकलेगा यदि आपकी छन्नी मोटी है तो। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये कंटेनर मैंने पूरा ही भर लिया है घी से, ये देखिए। तो इस तरीके से घी पूरा निकाल लें, एकदम क्लियर घी निकला है और बहुत ही अच्छा इसमें महक आ रहा है। तो जो इसकी अरोमा है वो बहुत ही अमेजिंग है। जब आप इसे बनाएंगे इस तरीके से तो आप ज़रूर महसूस करेंगे। तो हमारा इतना घी निकल के रेडी हो गया है। और मैं इसके साथ ही प्लेस कर रही हूँ ये कंटेनर जो कि मैं मार्केट से लेके आई थी मेज़रमेंट के लिए। तो ये 250 ग्राम घी मैंने करीब साढ़े तीन सौ रुपये में ख़रीदा था और एकदम उतना ही घी बन के रेडी हो गया है। और साथ ही साथ ये अभी और भी घी इसमें निकलना बाकी है क्योंकि मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ पानी से घी निकालने का तरीका। तो ये देखिए जो मलाई है ना जिससे हमने घी निकाला है उसे फेंके नहीं, यहाँ पे इसे एक बार फिर से उसी पैन में डाल दें जिस पैन में हमने घी बनाया है और आप इसमें दो ग्लास पानी ऐड कर दें। दो ग्लास पानी ऐड करने के बाद आप इसे अच्छी तरीके से बॉईल होने दें करीब पाँच मिनट। जब ये अच्छी तरीके से बॉईल हो जाएगा, ये देखिए इस तरीके से चलाते रहें। यहाँ पे आप एक बार फिर से देखेंगे कि काफ़ी सारा घी जो है वो पानी में आ गया है। ये देखिए एकदम जब अच्छी तरीके से बॉईल हो जाएगा तो घी, बहुत सारा घी पानी में आ जाएगा ऐसे। ये देखिए अब जो हमारा मलाई ब्राउन था वो एकदम वाइट सा दिखने लगा है और पानी के ऊपर काफ़ी सारा घी तैरता हुआ दिख रहा है। एक बार हम फिर से एक भगोना लेंगे और छन्नी लेंगे। छन्नी में हम ये जो पानी है उसको अच्छी तरीके से छान लेंगे। ये देखिए हमने इसे छान लिया है और इसके बाद आप इसे एक बार फिर से ठंडा होने के बाद करीब तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। तो ये दोस्तों मैंने तीन से चार घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख दिया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पानी के ऊपर मोटी मलाई की, मोटी घी की एक लेयर जमी हुई है। ये देखिए, ये देखिए। तो करीब चार रोटियों के बराबर ये मलाई की जो लेयर है वो घी की लेयर है, ये इतनी मोटी मलाई और निकल के रेडी हो गई, यानी कि हमारे पास इतना घी हमारे पानी से निकल के आया है। दोस्तों मैं बार बार इसे मलाई बोल दे रही हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा। ये एक्चुअली घी की लेयर है। ये देखिए घी निकलने के बाद पानी कुछ इस तरीके से बच गया है। तो यहाँ पे अभी पानी का इस्तेमाल आप आटा गूंथने में कर सकते हैं। इससे जो पूरी पराठे बनते हैं वो काफ़ी स्वादिष्ट और बहुत ही खस्ता बनते हैं। तो देखा आपने किस तरीके से पानी से घी निकला।